नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक कुमार और आप लोग देख रहे हैं चैनल deepak khare. आज मैं बताऊंगा ग्रेजुएशन के बारे में, क्योंकि जो ग्रेजुएशन होता है वही उसको ही स्नातक बोला जाता है और उसको ही डिग्री बोली जाती है। ग्रेजुएशन या डिग्री या स्नातक ये दो प्रकार के होते हैं, एक होता है अंडर ग्रेजुएट और एक होता है पोस्ट ग्रेजुएट, इसको हिंदी में हम कहते हैं। एक होती है बैचलर डिग्री और दूसरी होती है मास्टर डिग्री, और इसका तीसरा भी नाम है, एक होता है स्नातक और दूसरा होता है परास्नातक। स्नातक मतलब जो इंटर के बाद हम करते हैं तीन साल का कोर्स, उसको ही इसके अंदर कर रखा जाता है। और ये तीन साल का कोर्स जब हो जाता है, मतलब स्नातक कंप्लीट होता है, इसके बाद हम करते हैं, अ, पोस्ट ग्रेजुएट, मतलब कि, अ, परास्नातक, और उसका तीसरा नाम है मास्टर डिग्री। ये तीनों एक रहते हैं। और ये होते क्या क्या है, B A, B S C, B com, ये सब जिसमें के आगे बी लगा रहता है, बी मतलब होता है बैचलर, और जो बी से स्टार्ट होने वाली जितनी भी डिग्रियां हैं, जैसे बी ए है, B S C, B com, B B A है, बी टेक है, और बी लिव है, बी बी ए है, बी आर्क है, बहुत सारी डिग्री जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ये सारी बी से स्टार्ट हो रहे हैं। बी का फुल फॉर्म ही होता है बैचलर, और जो पीछे आपका लिखा रहता है दूसरा वर्ड, उसका मतलब उसकी जो स्ट्रीम है उसमें जो पढ़ाया जाना है उसके बारे में लिखा रहता है। जैसे बी ए बोला जाता है बैचलर ऑफ आर्ट को, बी सी ए बोला जाता है बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन को, बी टेक बोला जाता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी को। इस प्रकार बी से मतलब होता है बैचलर, और जो पीछे का वर्ड होता है उसका उस विषय के बारे में बताया जाता है जिससे आप, अ, ग्रेजुएशन कर रहे हो। इसी के कंप्लीट हो जाने के बाद उसको आप कर पाओगे मास्टर डिग्री को। मास्टर डिग्री मतलब होता है एम, जो बी जैसे बैचलर होता है वैसे ही एम का मतलब यहाँ पे मास्टर होता है। जैसे आपने सुना होगा एम ए है, एम टेक है, एम बी ए है, तो ये एम का फुल फॉर्म होता है मास्टर। एम ए बोला जाएगा तो एम का मतलब है master of art, M tech का मतलब होता है मास्टर इन टेक्नोलॉजी। तो ये मास्टर डिग्रियाँ होती है, मतलब कि ये दो साल की होती हैं, और ये बैचलर डिग्रियाँ होती हैं वो होती हैं तीन साल की। बैचलर डिग्री पहले होगी, इसके बाद आप मास्टर डिग्री कर पाओगे। क्योंकि ये स्टूडेंट को कन्फ्यूजन रहता है और ये टर्म्स उन्हें सुने नहीं होते रहते हैं, इसलिए उन्हें कन्फ्यूजन रहता है कि मतलब क्या है इन सब का। तो इंटर के बाद सबसे पहले आपको बैचलर की डिग्री पहले पानी होगी जो तीन साल की रहती है, और बैचलर की डिग्री जैसे आप पालोगे उसके बाद आपको मास्टर डिग्री करनी पड़ती है। तो ये पूरी चीज़ जैसे आपने सुना है, मास्टर है, बैचलर है, स्नातक है, परास्नातक है, अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, ये सब इन्हीं के ही नाम हैं। बस एक दो चीज़ें हैं उनके ही हमें तीन तीन नाम में डिवाइड करके मैंने बताया है स्क्रीन पे। जैसे आप देख पा रहे हो ये पूरा इनका समरी है, उस जो दो चीज़ें हैं इनके ही ये सिनोनिम्स हैं।
होप सो आपको ये समझ में आया होगा। इसी के साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आपने सुना होगा डिप्लोमा होता है एक चीज़ और एक साथ ही साथ होता है सर्टिफिकेट। चूँकि आपको एग्जाम्पल से समझाऊं तो जो सबसे छोटा रहता है वो सर्टिफिकेट रहता है, इसके बाद जो थोड़ा बड़ा रहता है वो डिप्लोमा रहता है और डिप्लोमा से बड़ा रहता है डिग्री। छः से एक साल के जो रहता है वो सर्टिफिकेट रहता है, एक से दो साल का रहता है वो डिप्लोमा रहता है और जो डिग्री है वो तीन साल और तीन साल से ज़्यादा चार साल या पाँच साल की भी होती है। और जो मास्टर डिग्री रहती है वो दो साल की भी हो सकती है, तीन साल की भी रह सकती है। तो सबसे पहले आपको करना पड़ेगा इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट के बाद आप कर पाओगे कोई बैचलर डिग्री। बैचलर डिग्री जब पूरी हो जाएगी जिसमें आप पास हो पाओगे, इसके बाद आप कर पाओगे मास्टर डिग्री। तो होप सो आपको ये समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। शुक्रिया, जय हिंद।